नमस्कार, INBCN के Business News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पल्लवी।
रिलायंस का मार्केट कैप 20 लाख करोड़ के पार, ये मुकाम हासिल करने वाली देश की पहली कंपनी रिलायंस। बाजार में भारी गिरावट के बीच तीन आईपीओ हुए लिस्ट, दो में घाटा तो एक में हुई मामूली कमाई।
देश की सबसे बड़ी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री का मार्केट कैप 20 लाख करोड़ रुपए के पार निकल गया है। ये मुकाम हासिल करने वाले ये भारत की पहली कंपनी है। आज कंपनी के शेयर ने दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये का ऑल टाइम हाई बनाया, जिस कारण कंपनी का मार्केट कैप बढ़ गया।
पिछले दो हफ्तों में आरआईएल की मार्केट वैल्यू एक लाख करोड़ रुपए बढ़ी है। 29 जनवरी को कंपनी का मार्केट कैप 19 लाख करोड़ रुपए के आंकड़ों पर पहुंचा था। इससे पहले कंपनी ने सितंबर 2021 में 15 लाख करोड़ का लेवल पार किया था। 2019 में मार्केट कैप 10 लाख करोड़ के पार निकला था।
आज यानी बुधवार 14 फरवरी 2024 को शेयर बाजार में भारी गिरावट है। बीएसई सेंसेक्स करीब 500 अंक गिरकर खुला। ऐसे में आज लिस्ट होने वाले तीन आईपीओ में से निवेशकों का घाटा हो गया है।
दो आईपीओ डिस्काउंट पर लिस्ट हुए। डिस्काउंट पर लिस्ट होने वाले आईपीओ में जन स्मॉल फाइनेंस बैंक और कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक का नाम शामिल है। हालांकि आज ही राशि पेरिफेरल का आईपीओ भी लिस्ट हुआ। इसके निवेशकों की एक ही दिन में आठ फीसदी की कमाई हुई। शेयर बाजार के विश्लेषक इसे मामूली कमाई बता रहे हैं, क्योंकि इससे दो दिन पहले ही एपीजे सुरेंद्रा पार्क होटल की लिस्टिंग बीस फीसदी प्रीमियम पर हुई थी।
भारतीय अरबपति और अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी के लिए विदेश से अच्छी खबर आई है, जिसका असर आज उनकी कंपनियों के शेयरों पर देखने को मिल सकता है।
दरअसल global rating agency Moody's Moody's Investor Service ने अडानी ग्रुप की चौथी कंपनी के लुकआउट में संशोधन किया है और इसे निगेटिव से बदलकर अब स्टेबल कर दिया है। मूडीज की ओर से अडानी ग्रुप के लिए साल भर बाद ये अच्छी खबर आई है। अडानी ग्रुप के ऊपर से हिडनबर्ग का साया लगभग हट चुका है और ग्रुप की कंपनियों ने तेजी वापसी की है, तो इसके चलते गौतम अडानी की संपत्ति में भी जोरदार इजाफा देखने को मिल रहा है। हिडनबर्ग रिपोर्ट के चलते साल 2023 में महज दो महीने में ही इनकी नेटवर्थ 60 अरब डॉलर तक कम हो गई थी, लेकिन इस साल 2024 में उन्होंने फिर रफ्तार पकड़ते हुए दुनिया के टॉप अमीरों की लिस्ट में अपनी पकड़ मजबूत की है। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के मुताबिक गौतम अडानी नेटवर्थ निन्यानवे दशमलव दो अरब डॉलर है और वह दुनिया के बारहवें सबसे अमीर इंसान है। इस साल अब तक उनकी संपत्ति में चौदह दशमलव नौ अरब डॉलर का इजाफा हुआ है।
पेटीएम ब्रांड का स्वामित्व रखने वाली कंपनी वन सत्तानवे कम्युनिकेशन लिमिटेड के शेयरों में लगातार गिरावट जारी है। आज यानी बुधवार को भी पेटीएम का शेयर करीब 10 फीसदी का गोला लगाकर तीन सौ तैंतालीस रुपए के करीब आ गया है।
आज सुबह तीन सौ पचपन रुपये पर खुलने के बाद पेटीएम के शेयर तीन सौ तैंतालीस दशमलव बीस रुपये पर आ गए। यह इसका बावन हफ्ते का नया लो है। इससे पहले मंगलवार को भी इसमें 10 फीसदी की गिरावट आई और यह लोअर सर्किट पर पहुंच गया। पेटीएम पेमेंट बैंक के खिलाफ रिजर्व बैंक की कार्रवाई की किसी भी समीक्षा से इनकार करने के बाद पहली बार वन सत्तानवे कम्युनिकेशन के शेयर दोनों प्रमुख शेयर बाजारों में अब तीन सौ पचास रुपए की लिमिट से नीचे गिर गए।
पेंशन ये बुढ़ापे का सहारा होता है और हर कोई चाहता है कि रिटायरमेंट के बाद उनका बुढ़ापा बिना किसी वित्तीय परेशानी के आराम से कटे। इसके लिए वो अपनी कमाई से बचत भी करते हैं और ऐसी जगह निवेश करने का प्लान करते हैं जिससे उन्हें खर्चा के लिए दूसरे पर निर्भर ना होना पड़े। अगर आप युवा हैं तो हर महीने छोटी सी रकम जमा कर अपने बुढ़ापे को आर्थिक खुशहाल बना सकते हैं। सरकार की ओर से संचालित अटल पेंशन योजना इस मामले में खास लोकप्रिय हो रही है।
पाँच हजार रुपये तक गारंटेड पेंशन आपका बुढ़ापा मौज में कटे, इसके लिए अटल पेंशन योजना में निवेश करना फायदे का साबित है। यह एक पेंशन स्कीम है और इसमें पेंशन की गारंटी खुद सरकार देती है। हर रोज आप छोटी सी बचत करके इस स्कीम में निवेश कर सकते हैं और अपने निवेश के हिसाब से हर महीने एक हजार रुपये से लेकर पाँच हजार रुपये तक की पेंशन पा सकते हैं। यानी रिटायरमेंट के बाद आपकी नियमित आय पक्की है। एपी स्कैम में निवेश के लिए आयु सीमा 18 से 40 साल निर्धारित की गई है। रिलायंस का मार्केट कैप 20 लाख करोड़ के पार, ये मुकाम हासिल करने वाली देश की पहली कंपनी रिलायंस। बाजार में भारी गिरावट के बीच तीन आईपीओ हुए लिस्ट, दो में घाटा तो एक में हुई मामूली कमाई।
खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, देखते रहिए INBCN news.